नमस्कार, मैं प्रहलाद कुमार मीणा, एसोसिएट प्रोफेसर, राजनीति विज्ञान विभाग, बाबू शोभाराम राजकीय कला महाविद्यालय, अलवर। इस ई क्लास में आप सभी का स्वागत है। यह video BA part first, paper first व BA honours part first, paper third, जो कि राजनीतिक विचारधाराओं का है, उन विद्यार्थियों के लिए तैयार किया गया है। इससे पहले के वीडियो में हमने श्रेणी समाजवादी विचारधारा के बारे में अध्ययन किया था। आज हम अराजकतावादी विचारधारा के संदर्भ में इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे। अराजकता का जो अर्थ है वो है बिना राज्य के या बिना शक्ति के, क्योंकि राज्य में शक्ति निहित होती है और अराजकता अपने आप में जब राज्य की राजनीतिक शक्तियाँ कमज़ोर हो जाती हैं तो हम सामान्य बोलचाल की भाषा में कह देते हैं कि अराजकतावादी हो गई या राज्य के नियंत्रण के बाहर होगी या राज्य की शक्ति के बाहर। कोई भी जब आंदोलन हो, चाहे कोई और अधिकार, स्वतंत्रताओं या अर्थव्यवस्था या सामाजिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था जब राज्य के रहते हुए जब असफल होती है तो उसे हम सामान्य तौर पर सामान्य भाषा में, सामान्य बोलचाल में हम अराजकता की स्थिति मानते हैं। लेकिन अराजकतावादी विचारधारा इससे थोड़ा सा इत्तेफाक नहीं रखती है और वो अपने अराजकवाद शब्द का प्रयोग या विचारों में शक्ति का नहीं, वो केवल सत्ता या शक्ति का अभाव मानते हैं, लेकिन वो अव्यवस्था उसमें नहीं मानते हैं।
वो अव्यवस्था क्यों नहीं मानते हैं, यही हम इस अराजकतावादी विचारधारा में अध्ययन करेंगे। इस वीडियो में हम अराजकतावाद का अर्थ व परिभाषाओं के संदर्भ में जानेंगे। इसके जो मुख्य जो विचारक या दार्शनिक हैं अराजक अराजकतावादी विचारधारा के, वो हैं विलियम गॉडविन, थॉमस हॉडकिंस, प्रोधा, बहुत बड़े समर्थक अराजकतावादी विचारधारा के, बोकुनिन, बैकुनिन भी बहुत बड़े अराजकतावादी माने जाते हैं, टालस्टाय और क्रोपोटकिन। और अगर भारतीय राजनीतिक दर्शन के अध्ययन को हम समझें तो उसमें गांधी विचार, गांधी कोई एक व्यक्ति नहीं, पूरा एक संपूर्ण विचार दर्शन है, वो भी राज्य के शासन को कम से कम मानते हैं और उस रूप में कुछ लोग महात्मा गांधी को भी अराजकतावादी विचारक मानते हैं। ये खैर आगे हम जब इसके मूल सिद्धांतों का और इसके मूल्यांकन की बात करेंगे तब हम इसकी चर्चा करेंगे। आज हम इसके अर्थ व परिभाषा के बारे में जानेंगे। अराजकता का अर्थ व्यवस्था का अभाव नहीं है, वरन शक्ति का अभाव है। अराजकता का अर्थ है स्वतंत्रता, एकता व प्रेम। ये सब डिकिंसन ने कहे हैं, जो कहते हैं कि अराजकता का जो अर्थ है वो अव्यवस्था से नहीं है, वो शक्ति के न होने से है। अराजकता का जो सामान्य अर्थ वो बताया कि स्वतंत्रता, एकता और प्रेम। अब ये कैसे अराजकतावादी विचारधारा के लोग दार्शनिक या विचारक सिद्ध करेंगे, इसका अध्ययन भी हम आगे चलकर करेंगे। लेकिन डिकनसन ने इसको सामान्य अर्थों में इस तरह से प्रभावित परिभाषित किया है या बताया, बताने की कोशिश की है कि अराजकतावाद व्यवस्था का अभाव नहीं वरन शक्ति का अभाव है। अराजकतावाद शब्द की उत्पत्ति ग्रीक शब्द अनार्किया शब्द से हुई है, जिसका अर्थ बिना मुखिया के, विदाउट ए हेड और चीफ, अर्थात शासन का अभाव है। अतः अराजकतावाद एक ऐसा क्रांतिकारी सिद्धांत या विचारधारा है जो राज्य तथा सब प्रकार की अधिकार शक्ति का न केवल विरोधी है, बल्कि उसका पूर्ण उन्मूलन करना चाहते हैं। अराजकतावाद राज्य विहीन वर्ग विहीन सत्ता विहीन निजी संपत्ति विहीन तथा धर्म विहीन समाज की स्थापना चाहने वाली विचारधारा है। और <coughs> इसको अगर एक शब्द में इसको समझें तो साम्यवाद जहाँ समाप्त होता है, अराजकतावाद वहाँ प्रारंभ होता है, आरंभ होता है या शुरू होता है। क्योंकि साम्यवादी भी सर्वहारा वर्ग की क्रांति के द्वारा पूंजीपतियों का विनाश करके राज्य विहीन समाज की स्थापना करते हैं, लेकिन साम्यवादी विचारधारा के लोगों ने व्यवस्था शक्ति का तो हाँ या राज्य का तो अंत कर दिया, लेकिन व्यवस्था के संदर्भ में कुछ नहीं बताया। लेकिन अराजकतावादियों ने जो व्यवस्था का नाम डिकिंसन ने बताया कि अराजकतावाद का अर्थ व्यवस्था का अभाव नहीं, शक्ति का अभाव है। और साम्यवाद ने जहाँ सर्वहारा वर्ग की क्रांति के द्वारा राज्य का या शक्ति का अंत कर दिया या पूंजीपतियों का अंत कर दिया, जो कि ये मानते हैं कि राज्य पूंजीपतियों के हाथ में कठपुतली बनकर रहता है या पूंजीपतियों के लिए ही काम करता है। लेकिन जब राज्य का अंत हो जाएगा, राज्य विहीन हो जाएगा, सम सत्ता विहीन हो जाएगा, वर्ग विहीन जब समाज हो जाएगा, तो उसमें व्यवस्था किस प्रकार की होगी, ये अराजकतावादी विचारधारा के लोगों ने बताया है। और इसीलिए ये कहा जाता है कि जहाँ साम्यवाद समाप्त होता है वहाँ से अराजकतावाद प्रारंभ होता है। आधुनिक अराजकतावाद यद्यपि प्रोदा व बाकुनिन तथा क्रोप्टकिन आदि विचारकों के चिंतन की देन है, तथापि अराजकतावाद के तत्व इतिहास में प्राचीन काल से पाए जाते हैं। प्राचीन यूनान के इतिहास या ग्रीस के इतिहास में जैनो नामक विद्वान की विचारधारा में जैनो नामक विद्वान की विचारधारा में अराजकतावाद के तत्व पाए जाते हैं। अपने विचारधारा में जैनों ने एक <coughs> जैनों ने भी एक ऐसे समाज की कल्पना की है जिसमें राज्य का अस्तित्व ना हो तथा स्वतंत्रता व समानता ही जिसमें व्यवस्था के मुख्य आधार हों, परंतु उसने ऐसे समाज की स्थापना के साधनों पर प्रकाश नहीं डाला।
अतः जैनों के चिंतन में अराजकतावाद का रूप अधूरा ही माना जाता है या अधूरा ही रहा। मानव जीवन तथा समाज में राज्य के महत्व तथा स्थान के संबंध में जो विविध विचारधाराएँ प्रचलित रही हैं या प्रचलित हैं, उनमें अराजकतावाद एक महत्वपूर्ण व प्रभावशाली विचारधारा है। अराजकतावाद एक ऐसी विचारधारा है जो राज्य, राजसत्ता तथा सभी प्रकार के राजनीतिक, सामाजिक तथा धार्मिक नियंत्रणों का उपहास कर एक वास्तविक राज्यविहीन, वर्गविहीन एवं नियंत्रण विहीन समाज की स्थापना का आदर्श प्रस्तुत करती है। वास्तव में अराजकतावाद के दो रूप हैं, एक है व्यक्तिवादी और दूसरा है साम्यवादी। दोनों ही राज्य की समाप्ति के पक्ष में हैं। व्यक्तिवादी भी व्यक्ति को साध्य मानकर राज्य को केवल मात्र साधन मानते हैं और साम्यवादी संपूर्ण रूप से ही राज्य को समाप्त करने के लिए करने की बात करते हैं। परंतु व्यक्तिवादी निजी संपत्ति को बनाए रखना चाहते हैं। साम्यवाद में विश्वास रखने वाले अराजकतावादी निजी संपत्ति को समाप्त करने के पक्ष में हैं। वर्तमान युग में अराजकतावादी साम्यवादी ही हैं। ये अराजकतावादी राज्य, व्यक्तिगत संपत्ति और धर्म, इन तीनों संस्थाओं के विरुद्ध हैं, क्योंकि राज्य और निजी संपत्ति, धर्म, इनमें शक्ति निहित होती है। राज्य में शक्ति होती है, व्यक्तिगत या निजी संपत्ति में शक्ति होती है और धर्म में भी शक्ति निहित होती है। और ये अराजकतावादी इन तीनों संस्थाओं का विरोध करते हैं क्योंकि वो शक्ति को समाप्त करने की बात करते हैं। बाकुनिन के अनुसार ये तीनों संस्थाएँ मनुष्य की आदिम स्थिति के चिन्ह हैं और आधुनिक विकास की अवस्था में इनकी कोई आवश्यकता नहीं है। अब बात करते हैं कि अराजकतावाद का विकास कहाँ हुआ, कैसे हुआ। यद्यपि आधुनिक अराजकतावाद प्रोधा, बाकुनिन तथा क्रोपोटकिन आदि विचारकों की देन है, तथापि अराजकतावादी विचारधारा के मूल तत्व राजनीतिक चिंतन के इतिहास में प्रारंभ से ही विद्यमान रहे हैं। प्राचीन यूनान के स्टोइक विचारकों के दर्शन में अराजकतावाद के तत्व पाए जाते हैं और इनमें जैनों को अराजकतावाद का मुख्य प्रतिपादक कहा जा सकता है। इन विचारकों का मत है कि राज्य की उपस्थिति आत्मानुभूति के लिए घातक है। मतलब जो भी विचारक जो अराजकतावादी विचार, विचारों के हैं, उनका ये मत है कि राज्य की उपस्थिति में आत्मानुभूति नहीं हो पाती है या उसके लिए ये घातक है, क्योंकि मनुष्य स्वतंत्र रूप से अपना कोई निर्णय या निर्णय नहीं कर सकता, कोई कार्य नहीं कर, कर सकता। इसलिए वो इस शक्ति को समाप्त करना चाहते हैं, क्योंकि आत्मानुभूति, आत्मा को संतोष नहीं मिलेगा, आत्मा के अनुसार, आत्मा की आवाज़ पर के अनुसार कोई काम नहीं कर सकेगा, इसलिए राज्य को आत्मानुभूति के लिए घातक मानते हैं। और सब प्रकार की से सुखी और सद्गुणी जीवन की प्राप्ति राज्य में रहते हुए संभव नहीं मानते हैं। भारत व चीन संभव नहीं है। भारत व चीन के पूर्वीय दर्शन में, यानी कि प्रारंभिक दर्शन में भी अराजकतावाद के तत्व देखे जा सकते हैं। पूर्वी मतलब जो प्राचीन दर्शन है उसमें भी अराजकतावाद के तत्व देखे जा सकते हैं। चीनी विचारक च्वांग जू का विचार था कि एक व्यक्ति का दूसरे पर शासन मानवीय प्रकृति के सर्वथा विपरीत है। चीनी विचारक और भारतीय विचारकों के दर्शनों में भी, प्राचीन दर्शनों में भी अराजकतावादी तत्व देखे जा सकते हैं, जिसमें चीनी विचारक च्वांग जू का विचार था कि एक व्यक्ति का दूसरे पर शासन मानवीय प्रकृति के सर्वथा विपरीत है। और ये सही है कि एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को अपने नियंत्रण में रखे, ये मानवीय प्रकृति के सर्वथा विपरीत है। और ये निश्चित है कि जब एक व्यक्ति शक्ति द्वारा किसी दूसरे व्यक्ति को नियंत्रित करता है तो वो पहले शक्ति संपन्न व्यक्ति अपना हित साधने की और दूसरे व्यक्ति को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करता है, क्योंकि ये मानवीय प्रकृति या मानवीय स्वभाव का एक स्वाभाविक गुण माना जाता है। ये चीनी विचारक के रहे विचार रहे। अब भारतीय जो विचारक मनु के रूप में बताए हैं, मनु ने भी मनुस्मृति में एक ऐसे समाज की कल्पना की है जो अराजकतावादी विचारों के समीप है। इसी प्रकार के विचारों का प्रतिपादन पुराने ईसाई विचारकों के द्वारा भी किया गया है। मध्य युग में स्पिनल तथा शैली के विचारों में ऐसे तत्व देखे गए हैं या पाए जाते हैं।
परंतु आधुनिक युग में अराजकतावादी दर्शन का प्रारंभ औद्योगिक क्रांति और विकास के बाद शुरू हुआ। अराजकतावाद की दिशा में सर्वप्रथम गंभीर चिंतन विलियम गॉडविन, जिनका जीवन काल सत्रह सौ छप्पन से अठारह तक रहा, की विचारधारा में मिलता है। जो अराजकतावादी दिशा में सर्वप्रथम गंभीर चिंतन करने वाले विचारक हैं, वो है विलियम गाडविन। यद्यपि गाडविन ने अपने दर्शन में अराजकतावाद शब्द का प्रयोग नहीं किया है, तथापि राज्य के संबंध में उसकी विचारधारा व्यक्तिवाद से अधिक अराजकतावाद के समीप ही है, क्योंकि व्यक्तिवादी विचारधारा में भी राज्य को, राज्य का विरोध किया गया है या राज्य की शक्ति को कम से कम रखा जाने की बात कही गई है और उसके ज़्यादा नज़दीक विलियम गाडविन न होकर अराजकतावाद के ज़्यादा नज़दीक उनके विचार या उनका चिंतन रहा है। उग्र व्यक्तिवादी थॉमस हजकिंस, जिनका जीवन काल सत्रह सत्तासी से अठारह सौ उनहत्तर तक रहा, की विचारधारा में कुछ अराजकतावादी तत्व मिलते हैं, क्योंकि वह कानून तथा राज्य व्यवस्था को न केवल बुरा या खराब वरन अनावश्यक मानता है। अराजकतावाद को सुव्यवस्थित विचारधारा के रूप में प्रस्तुत करने का सर्वप्रथम श्रेय प्रोधा, जिनका जीवन काल 1809 से 1865 तक रहा, को प्राप्त है। यानी कि जो अराजकतावादी विचारधारा है उसको सुव्यवस्थित तरीके से जो प्रस्तुत करने का काम किया है वो प्रोधा को उसका श्रेय दिया जाता है। प्रोधा ने अपनी पुस्तक या रचना व्हाट इज़ प्रॉपर्टी, पूंजी क्या है, में लिखता है कि मैं पूर्ण अर्थों में अराजकतावादी हूँ। औद्योगिक क्रांति के कारण सभी जगह मजदूरों की स्थिति बहुत खराब थी। ऐसी स्थिति में फ्रेंच विचारक प्रोधा ने व्यक्तिगत संपत्ति को चोरी माना है। व्यक्तिगत संपत्ति की इस व्यवस्था के लिए वह राज्य को उत्तरदायी मानता है और प्रोधा कहता है कि मनुष्य पर किसी भी रूप में मनुष्य का शासन अत्याचार है। समाज का सबसे अधिक निर्दोष स्वरूप उच्चतम रूप से सुव्यवस्था तथा अराजकता के समन्वय में ही हो सकता है। प्रोधा के बाद बाकुनिन ने, बाकुनिन जिनका जीवन काल 1814 से अठारह तक रहा, ने अराजकतावाद को सुव्यवस्थित किया। बाकुनिन की विचारधारा में राज्य व्यक्तिगत संपत्ति व धर्म का उन्होंने उग्र विरोध देखा जाता है। क्योंकि जैसे पहले हम बात कर चुके हैं कि राज्य में भी शक्ति निहित होती है, निजी संपत्ति भी शक्ति और सत्ता प्राप्त करने का एक ज़रिया है और धर्म में भी एक धर्म की भी एक सत्ता मानवीय विचारों में को प्रभावित करती है और उनको धार्मिक आडंबरों में के आधार पर गुलाम बनाने का कार्य करती है या व्यक्ति को व्यक्ति के द्वारा नियंत्रित करने का काम करता है। इसलिए बाकुनिन ने राज्य व्यक्तिगत संपत्ति व धर्म का उग्र विरोध किया। वह कहता है कि राज्य द्वारा व्यक्ति का कोई हित साधन नहीं हो सकता, क्योंकि राज्य पूर्णतः बाहर की वस्तु है और उसके द्वारा व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास न होकर उसमें बाधा आती है। राज्य शक्ति पर आधारित होने के कारण मानव मात्र को भ्रष्टाचार की ओर प्रेरित करता है और इसी तरह व्यक्तिगत संपत्ति व धर्म की भी कटु आलोचना करता है और कहता है कि धार्मिक निरंकुशता को सबसे ज़्यादा दुखदाई बाकुनिन ने माना है या बताया है। प्रिंस कोपाटकिन, क्रोपटकिन जिनका जीवन काल 1842 से 1921 तक रहा, अराजकतावाद के सबसे प्रमुख समर्थक माने गए हैं या समर्थक था। ऐतिहासिक आधार पर उसने ये सिद्ध करने का प्रयास किया है कि राज्य एक ऐसी बेकार संस्था है जिससे लाभ के स्थान पर हानि अधिक हुई है। राज्य के कानून व्यक्ति की स्वतंत्रता का अंत करते हैं। आधुनिक समय में राज्य के द्वारा किए जाने वाले सभी कार्य स्वयं मानव और ऐच्छिक संगठन अच्छे से कर सकते हैं। पूंजीवाद व धर्म का भी विरोध करते हुए उसने कहा है कि धर्म साधारण जनता को पूंजीपतियों का दास बनाए रखने में उसकी मदद करता है, क्योंकि पूंजीपतियों व धर्मगुरुओं के हित एक ही हैं। क्योंकि जो शक्तिशाली लोग होते हैं, जिनमें पूंजीपति और धर्मगुरु हैं, माने मानता है प्रिंस क्रोपोटकिन, वो इनके हितों को एक ही मानता है और इनका विरोध करता है। उसके अनुसार अराजकतावादी राज्य में व्यक्ति पर किसी प्रकार का बंधन नहीं होगा और व्यक्ति के साथ निश्चित समझौते के आधार पर स्वतंत्र संस्थाओं का निर्माण किया जाएगा। इस नवीन समाज में सभी व्यक्तियों को समान अधिकार और स्वतंत्रताएँ प्राप्त होंगी और पारस्परिक झगड़ों को समझौते के आधार पर पंचायतों द्वारा निपटाया या जाएगा। साहित्यकार टॉलस्टॉय, जिनका जीवन काल 1828 से 1910 के लेखों में भी अराजकतावादी तत्व देखे जाते हैं, वह राज्य के नियंत्रण और स्वतंत्रता को परस्पर विरोधी मानता था और उसका कहना था कि मेरे सारे क्रियाकलाप राज्य की मांगों के प्रभाव में दबे हुए हैं। मतलब टॉलस्टॉय जो कि एक साहित्यकार रहे हैं और महात्मा गांधी उनके विचारों से बहुत प्रभावित भी थे। उनका मानना और कहना है कि मेरे सारे क्रियाकलाप राज्य की मांगों के प्रभाव में दबे हुए हैं, यानी कि मैं अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं कर सकता और मुझे यह दिखाई देता है कि मेरी तथा मेरे भाइयों की स्थिति तभी सुधरेगी जब सब राज्य से मुक्त हो जाएगा या जब सब राज्य से मुक्त हो जाएँगे या राज्य समाप्त हो जाएगा। टॉलस्टॉय पूर्व, पूर्ण ईसाई की अवस्था ही अराजकतावाद, अराजकता की अवस्था को मानता था। इसी कारण टॉलस्टॉय के विचारों को ईसाई अराजकतावाद भी कहा जाता है। महात्मा गांधी व विनोबा भावे जैसे भारतीय विचारकों को भी ईसाई अराजकतावादियों की श्रेणी में माना जा सकता है। इन्होंने भी राज्य की बढ़ती हुई सत्ता के प्रति चिंता व्यक्त की है, की थी, लेकिन ये राज्य की सत्ता को समाप्त करने के लिए हिंसा का प्रयोग करने के पक्ष में नहीं है। इनके अलावा वारेन, टकर, शिमिड तथा स्टर्नर आदि को भी राजनीतिक अराजकतावादी कहा जा सकता है। इस प्रकार से जो अराजकतावादी राजनीतिक विचारधारा है, उसमें राज्य का, निजी संपत्ति का और धर्म का उग्र विरोध देखा जाता है और इसमें शक्ति या सत्ता का अभाव है, व्यवस्थाओं का अभाव नहीं है। इनको अराजकतावादियों का जो है, रूप है, वो साम्यवाद के समाप्त होने के बाद में दिखाई देता है और जो व्यवस्था अराजकतावादी विचारधारा के द्वारा की गई है, वो स्वैच्छिक संगठनों के माध्यम से जो रा, कार्य राज्य के द्वारा किए जाते हैं उसके बारे में वो कहते हैं, अराजकतावादी कहते हैं कि स्वयं व्यक्ति उन कार्यों को कर सकता है, अपनी स्वेच्छा से कर सकता है, ऐच्छिक संगठनों, समुदायों के माध्यम से कर सकता है। इस प्रकार से ये अराजकतावाद का अर्थ व इसकी परिभाषाओं का हमने इस वीडियो के माध्यम से अध्ययन किया। इस वीडियो में इतना ही। अगले की क्लास में हम किसी दूसरे अराजकतावादी सिद्धांत के जो मूल सिद्धांत हैं उनकी चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। घर में रहें, सुरक्षित रहें। बाहर निकलते हुए, निकलते समय सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का प्रयोग आवश्यक रूप से करें। एक बार पुनः आप सभी का धन्यवाद।